ग्यानी और भक्त दो लोग होते हैं उदाहरण से समझें तो एक होता है बिल्ली का बच्चा और एक होता है बंदर का बच्चा दौनों बच्चे अपनी मापर ही आस्त्रित रहते हैं पर थोड़ा सांतर है दौनों में क्या? बंदर का बच्चा जब बंदरिया इस पेड़ से उस पेड़ पर छलांग मारती है तो बंदरिया अपने बच्चे को नहीं पकड़ती बच्चा पकड़ता है मा को अच्छा बच्चे ने मा को पकड़ा है और जरा पकड़ कमजोर हो गई तो गिरने की संभावना है के नहीं तो बंदर का बच्चा जो है उसने अपनी मा को पकड़ा है तो बंदर का बच्चा हो गया ज्यानी ज्यानी तो वही जो पकड़े तो बंदर का बच्चा ज्यानी ज्यान का प्रतीक है पकड कमजोर हो जाएगी तो गिर जाएगा लेकिन बिल्ली का बच्चा जब बिल्ली अपने बच्चे को जनम देती है तो उस बच्चे की आँखें बंद होती है साथ घर घुमाती है बिल्ली अपने बच्चे को तब जाकर बिल्ली के बच्चे की आँख खुलती है साथ दिनी की कठा जब आप सुनेंगे तो आप लोगों की भी आँखेंखों खुल जाएंगे अच्छा बिल्ली अपने बच्चे को लेकर जब चलती है तो बताओ यहां पर बच्चा बिल्ली को मा को पकड़ता है या मा बच्चे को पकड़ती है बंदर में तो बच्चे ने मा को पकड़ा पर बिल्ली के साथ क्या होता है यहां मा बच्चे को पकड़ती है या बच्चा मा को कौन किसे पकड़ता है बिल्ली के सब्जेक्ट में ये है कि बिल्ली अपने बच्चे को पकड़ती है, बच्चा नहीं पकड़ता, बंदर के सब्जेक्ट में है कि बंदर का बच्चा मा को पकड़ता है, अब बताओ, एक बच्चा वो है जिसने अपनी मा को पकड़ा है, और एक बच्चा वो है जिसे माने पकड़ा है, अब बच्चा अपनी माँ को पकड़ता है या मां बच्चे को पकड़ती है कौन सा बच्चा सुरक्षित है यदि बच्चे ने माँ को पकड़ा है तो बच्चा माँ को कभी भी छोड़ कर किसी भी दुकान में घुश सकता है कहीं भी जा सकता है इसलिए जब माँ बच्चे को मेला दिखाने ले जाती है बाजार ले जाती है तो बच्चे से अपना हाथ नहीं पकडवाती मा सोयम बच्चे का क्योंकि मा बच्चे का हाथ पकड़ लेगी तो फिर मा कभी नहीं छोड़ती उसा हाथ को बस उसी तरह बंदर तो मा को पकड़ता है जबकि बिल्ली का बच्चा बच्चा मा को नहीं तो जो भक्त है वो बिल्ली का बच्चा मा के भरों से बैठा है ले जाएगी तो जाओंगा ने ले जाएगी तो नहीं जाओंगा उसी तरह भक्त भगवान का बिल्ली के बच्चे की तरह होता है के हे प्रभू हम तो आपके आश्रत हैं आप पकड़ों जहां ले जाना चाहो हम आपको नहीं पकड़ेंगे प्रभू आप हमें पकड़ लो क् कि हम आपको पकड़ेंगे तो हम आपको अभीमान वस छोड़ सकते हैं पर आपने हमें पकड़ लिया तो आप हमें कभी नहीं छोड़ेंगे